नमस्कार, बिहार के नए बुलेटिन में कोरोना की अपडेट है। बिहार में इक्यासी दिनों बाद एक हज़ार से भी कम कोरोना के नए मामले देखे गए हैं। बिहार में 22 मार्च को पहला मामला आया था कोरोना का, जब मुंगेर के एक व्यक्ति की पटना में कोरोना से मृत्यु हो गई थी। ये पहली मृत्यु थी और पहला मामला भी था कोरोना का। उसके बाद बिहार में धीरे धीरे कोरोना फैलते चला गया। आज मरने वालों की संख्या 900 के पार पहुंच गई है। जैसे जैसे जांच बढ़ते जा रही है, कोरोना पॉजिटिव की संख्या घटते जा रही है और चुनाव भी नज़दीक आता जा रहा है। लोक जनशक्ति पार्टी के रामविलास पासवान की तबीयत अचानक बिगड़ गई। उनके दिल का बड़ा ऑपरेशन हुआ, जैसा कि जानकारी चिराग पासवान ने अपने ट्विटर के माध्यम से अपने कार्यकर्ताओं को दी। आज होने वाली संसदीय बोर्ड की बैठक भी टल गई है। Mahagathbandhan में राजद के नेता Tejashwi yadav को नेता मानते हुए सीटों का बंटवारा भी हो गया है। राष्ट्रीय जनता दल के नेता Tejashwi yadav Mahagathbandhan के मुख्यमंत्री के उम्मीदवार होंगे। कांग्रेस का कहना है कि विपक्ष नहीं बटे, इसलिए वैचारिक भिन्नता और आंतरिक मतभेद के बाद भी समझौता कर लिया सीटों के बंटवारे में। माले का कहना है कि एक ही मकसद था BJP को हराना, इसलिए सीटों का समझौता हुआ है। वीआईपी के मुकेश सहनी का समझौता Mahagathbandhan में नहीं हो पाया। कल उन्होंने कहा कि राजद ने मेरे पीठ में छुरा घोंपा है। मुकेश सहनी चाहते थे लगभग 25 सीट और उप मुख्यमंत्री का पद, पर मुकेश सहनी की VIP Party को Mahagathbandhan ने 10 सीट देने को राजी हुए थे। एनडीए में सीटों का बंटवारा लगभग तय हो गया है। आधे आधे सीटों पर BJP और जेडीयू लड़ेंगे, यानी 243 सीटों में 119 पर BJP और 119 पर जेडीयू लड़ेगी और बाकी बचे सीटों पर हम के उम्मीदवार होंगे। हम के उम्मीदवारों की घोषणा आज हो जाएगी। रेलवे कोरोना काल में सभी स्वास्थ्य प्रोटोकॉल को ध्यान में रखते हुए चलाई जा रही ट्रेनों की संख्या में बढ़ोतरी करने जा रही है। आपको छठ, दिवाली और दशहरे में घर आने में शायद अब कम परेशानी होगी। मुजफ्फरपुर से भी सभी ट्रेनों का परिचालन कुछ ही दिनों में शुरू होने की उम्मीद है। मुजफ्फरपुर में रिटायर्ड नौसैनिक के पुत्र सन्नी की घर से बुलाकर हत्या कर दी गई। उनका शव सकड़ा के भट्टा चौक के पास मिला है। कल मुजफ्फरपुर तिरहुत शिक्षक और स्नातक नामांकन के लिए चार चार पर्चे दाखिल किए गए। कल नामांकन का आखिरी दिन है। निवर्तमान विधान पार्षद देवेश चंद्र ठाकुर के साथ साथ चार अन्य लोगों ने स्नातक निर्वाचन क्षेत्र के लिए नामांकन का पर्चा दाखिल किया। परिषद के पांच सीटों के लिए BJP ने अपने उम्मीदवारों की घोषणा कर दी है। कोसी से हैं डॉक्टर एन के यादव, पटना से डॉक्टर एन के यादव, तिरहुत स्नातक क्षेत्र से नरेंद्र सिंह, दरभंगा से सुरेश राय, सारण से Chandrama Singh. National Highway Authority of India Bihar के चौरानवे एक्सीडेंट प्रोन स्पॉट्स को घोषित किया है। बिहार से गुजरने वाले नेशनल हाईवे को, उसमें मुजफ्फरपुर के सदातपुर और मझौली में उन्होंने ओवरब्रिज बनाने का फैसला लिया है। साथ ही पूर्णिया के गुलाबबाग में भी एक फ्लाईओवर बनेगा। मुजफ्फरपुर की खबरें तो मुजफ्फरपुर के जाम से शुरुआत होती है। मुजफ्फरपुर में आए दिन जाम के हालात से लोगों को परेशान होना पड़ता है। बड़ी गाड़ियों के साथ तो आप निकल नहीं सकते, दो चक्के को भी आप आसानी से निकाल कर शहर में कहीं आ जा सकते नहीं। अगले दो दिनों तक बारिश होने की संभावना है। बंगाल की खाड़ी में निम्न दबाव का क्षेत्र बन रहा है, जिससे बिहार और झारखंड में बारिश की संभावना है। मुजफ्फरपुर के एक्टर अक्षत हत्याकांड में उनकी रूम पार्टनर स्नेहा चौहान के विरुद्ध जीरो एफआईआर कल दायर कर दिया गया। बिहार में अभी तक दुर्गा पूजा के लिए कोई गाइडलाइन नहीं जारी की गई है। क्या बिहार में दुर्गा पूजा नहीं होगा? झारखंड ने अपनी गाइडलाइन निकाल दी है। छोटी प्रतिमा के साथ दुर्गा पूजा की जाएगी झारखंड में, और पश्चिम बंगाल ने बड़े प्रतिमा का भी आदेश दिया है, लगा सकते हैं। साथ ही पंडाल खुले होंगे सभी तरफ से। 10 बजे से 3 बजे तक आप प्रतिमा का दर्शन कर सकते हैं। पूजा करने की इजाज़त है, मेला नहीं लगा सकते हैं। सांस्कृतिक कार्यक्रम भी नहीं होंगे पश्चिम बंगाल में या झारखंड में। मास्क और सैनिटाइजर का उपयोग करना होगा। जो लोग बिना मास्क के आएंगे उन्हें मास्क भी दिया जाएगा। तो बिहार में क्यों नहीं पूजा होगी? चुनाव हो सकते हैं, भीड़ भाड़ हो रही है, सभी जगह भीड़ इकट्ठे हो रहे हैं। आप देखें सीटों के बंटवारे के लिए किस तरह से Mahagathbandhan की बैठक हुई और उसमें किस तरह की भीड़ थी, आपने देखा होगा। तो दुर्गा पूजा को क्यों इससे अलग रखा जा रहा है, इस पर ध्यान दे सरकार और दुर्गा पूजा की अनुमति दे। छोटे स्तर पर ही छोटी मूर्तियां लगेंगी, पंडाल नहीं होंगे, मेले नहीं होंगे, पर पूजा समितियों को छोटे मूर्तियां लगाने के आदेश दें। इस बुलेटिन में इतना ही। अगले बुलेटिन जल्द। धन्यवाद। OMG Bihari सब्सक्राइब करें, अपना भी ख्याल रखें। कोरोना अभी खत्म नहीं हुई है।